Welcome to channel knowledge of pharmacy. तो पेनिसिलिन जी पोटेशियम टेबलेट जो कि यूएसपी दो लाख, चार लाख और आठ लाख, यानी टू लाख, फोर लाख और एट लाख यूनिट का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ये बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स है, बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स है और फर्स्ट एंटीबायोटिक डिस्कवर हुई थी 1928 में, यानी 1928 में सर एलेग्जेंडर फ्लेमिंग के लैब में एक्सीडेंटल ऑप्टेन की गई थी। और ये फर्स्ट उन्होंने रिपोर्ट की उन्नीस सौ उनतीस में, यानी 1929 में। और ये ह्यूमन पे ट्रायल, यानी मनुष्यों पे ट्रायल की गई 1940 में, यानी 1940 में। और ब्रांड नेम की बात करें तो pentid 400, आप देख रहे हैं pentid 400 और pentid 600 और 800 ये मार्केट में आपको मिल जाएगी। और उपचार या ट्रीटमेंट की बात करें तो ये जो है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पर, यानी बैक्टीरियल साइडल है, बैक्टीरिया पे ये सबसे ज़्यादा अपना असर करती है और बैक्टीरिया को ये किल करती है। और ये ट्रीटमेंट वैरायटी यानी ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन, किसी भी प्रकार का किसी भी अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसको हम ट्रीट करने के लिए यानी उपचार करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। जैसे कि थ्रोट ईएनटी का, यानी ईएनटी का यानी थ्रोट और एयर और नोजल का जो भी नाक कान गला का जो भी इन्फेक्शन है उसमें ये बहुत बेहतरीन रिजल्ट देता है। यानी थ्रो थ्रोट, एयर और नोजल साइनस, मतलब नाक के अंदर की कैविटी में अगर कुछ फोड़ा फंसी या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कोई भी दिक्कत है तो उसको हम ट्रीट करते हैं। या रिस आर टी आई यानी रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो, अगर लंग्स का कोई इन्फेक्शन हो, लंग्स में जैसे म्यूकस हो, निमोनिया हो, तो उसमें भी प्रयोग में लाते हैं। Skin and soft skin skin की जो भी डिजीज़ है, सॉफ्ट स्किन सॉफ्ट टिश्यू की भी जो, जो डिजीज़ है उसमें प्रयोग में लाते हैं। या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़, जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जो सेक्स के द्वारा ट्रांसफ़र होती है, यानी <clears throat> यौन संबंध से, जैसे कि सेफलिस, गोनोरिया, उसमें भी प्रयोग में लाते हैं। खासकर ये स्ट्रेप्टोकोकल फैरेंजाइटिस, यानी जो ये इस स्ट्रेप्टोकोकल के इन्फेक्शन के कारण होता है फैरेंजाइटिस, यानी गले की जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, सूजन हो जाती है और रेडनेस रहती है और थूक निकलने में प्रॉब्लम आती है, थूक निकलने में प्रॉब्लम प्रॉब्लम आती है अगर गले पे कोई दिक्कत होती है तो। जैसे कि ये ये उस डिजीज़ को कहते हैं। तो गले में अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो सूजन है तो उसमें भी प्रयोग में लाई जाती है। या रोमैटिक फीवर, जो कि ये भी स्ट्रेप्टोकोकाई बैक्टीरिया द्वारा होने वाला फीवर है, इसमें भी जो है प्रयोग में लाई जाती है। या सेकेंडरी प्रोफाइलेसिस यानी अटेम्प्ट टू ट्रीट के लिए, सेकेंडरी ट्रीट के लिए भी प्रयोग में ला, लाई जाती है। या कम्युनिटी एक्वायर्ड बैक्टीरियल निमोनिया जो भी उसमें भी प्रयोग में लाया जाता है। या निमोनिकल इन्फेक्शन प्रोफाइलेटिक्स में भी प्रयोग में, जैसे रिस्पायरेटरी ट्रैक में अगर म्यूकस फिल है, निमोनिया है, या भी आप ये समझ लीजिए किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ज़्यादातर जो बैक्टीरिया हैं उनको किल करने के लिए इसको प्रयोग में लाते हैं। जैसे पहले वह फर्स्ट, अरे सॉरी, वर्ल्ड वार में जो घाव लगी थी तो क्या होता है, उंड में बैक्टीरिया का ग्रोथ हो जाता है, तो जिसके कारण घाव भरता नहीं है तो भी इसको प्रयोग में लाते हैं। या फिर कोई भी पहले सर्जरी होती थी माइनर, तो भी लोग इसको, डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि ये डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है और बहुत ही अच्छी दवा है। अब mechanism of action की बात करते हैं, ये कैसे वर्क करती है। तो ये बैक्टीरिया के सेल वॉल सिंथेसिस को रोक देती है, उसका सिंथेसिस, क्योंकि बैक्टीरिया का जो ऊपर का सेल वॉल है, वो जिसको हम वाल यानी दीवार है, जो ऊपर की भित्ति है, वो बहुत मजबूत होती है, उसी पे बैक्टीरिया पूरा ग्रो करता है। तो ये उसको रैप्चर कर देती है, उसके दीवार को, दीवार को रैप्चर कर देती है और वो बैक्टीरिया मर जाता है। ये ब्लॉकिंग कर देती है transpeptidation को, इसका इस, इसलिए जो है वो बैक्टीरिया अपने आप किल हो जाता है। तो इस तरीके से अपना काम करती है। और ये काफ़ी जो है, अब साइड इफ़ेक्ट की बात करें, इसमें काफ़ी साइड इफ़ेक्ट है, इसलिए जो है अब जो है प्रयोग में नई दवाएं, नई एंटीबायोटिक्स लाई जा रही हैं। तो ये क्या है, स्टमक में पेन हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, हेडेक हो सकता है यानी सिर दर्द हो सकता है, नोजिया मितली हो सकती है, और वोमिटिंग यानी उल्टी हो सकती है, और डायरिया दस्त भी हो सकती है। स्किन पे रेशेस हो सकते हैं यानी दाने निकल सकते हैं रेड कलर के, या yellow coloured eye and and skin, yellow colour का यानी पीले कलर की आई और स्किन हो सकती है, यानी एनेमी, एनीमिया यानी खून की कमी हो सकती है। तो मसल्स और जॉइंट का पेन हो सकता है, एलर्जी कंडीशन हो सकता है, सुजर झटके आ सकते हैं, एनीमिया हो सकती है, या एनाफाइलेक्सिस, ये एक एलर्जिक रिएक्शन होता है जो कि 30 से 5 मिनट तक रहता है, तो वो भी हो सकता है, या नेफ-, नेफ्राइटिस यानी नेफ्रॉन में दिक्कत हो सकती है। तो ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं। अब वहीं safety advice की बात करें, safety advice की बात करें तो अल्कोहल, प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग या ड्राइविंग, किडनी, लीवर की जिसको डिजीज हो, या इस दवा से जो है हाइपर सेंसिटिविटी हो, पहली बात तो इससे डॉक्टर से संपर्क करने लेना चाहिए कि अगर कोई अल्कोहलिक है या प्रेगनेंसी है या फिर महिलाएं जो दूध पिला रही हैं या ड्राइविंग करनी है या किडनी या लीवर की कोई डिजीज़ है तो डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लें। contraindication की बात करें तो एनाफाइलेटिक इसका रिएक्शन है, क्योंकि ये बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स है, तो ये जो है इसका contraindication है। और डोजेज की बात करें तो एडल्ट के लिए four M G, four hundred जो है, ये जो फोर हंड्रेड है यानी चार लाख या छः लाख दो टाइम बीडी डोज है, सुबह शाम डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं उन पेशेंट की सिवियरिटी के अनुसार से कि उनको फोर हंड्रेड देंगे या सिक्स हंड्रेड या एट हंड्रेड देंगे, वो उन पे डिपेंड करता है। वहीं पे चाइल्ड की बात करें तो दो टाइम का उनका भी बीडी का डोज है एक सौ पच्चीस एम जी का, वो उनके भी डिजीज़ पे या ये जो है निर्भर करती है डिजीज़ पे कि किस टाइप की डिजीज़ है। और 10 दिन इसको दिया जाता है। और भी कोई अगर लंबी जैसे कोई ज़्यादा बैक्टीरियल प्रॉब्लम है तो डॉक्टर अपने अनुभव के अनुसार से देते हैं। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।